हेलो फ्रेंड्स मैं शार्दा थानवी आज अपनी यूट्यूब चैनल पर ले करके आई हूं प्रेम जो हिंदी के सहित्यकार हैं जिनका मुल नाम था धनपत्राय उनकी लिखी कहानी दो बैलों की कथा आज हम पढ़ रहे हैं दो बैलों की कथा कहानी जानवरों में गधा सब उसे जादा बुद्धी ही समझा जाता है हम जब किसे आदमी को पहले दर्जे का बेवकुफ कहना चाते हैं तो उसे गधा कहते हैं गधा सचमुच बेवकुफ है या उसके सीधे पन उसके निरापद सैशनुता ने उसे पदवी दे दी है इसका निश्चय नहीं किया जा सक जितना चाहो गरीब को मारो चाहे जैसी खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो उसके चहरे पर कभी असंतोस की छाया भी ना दिखाई देगी बैसाक में चाहे एकाद बार कुलेल कर लेता हो पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा उसके चहरे पर एक विसाद इस्थाई रूप से च्छाया रहता है सुख दुख हानी लाप किसी भी दसा में उसे बदलते नहीं देखा रिसियों मुनियों के जितने गुण है वे सभी उसमें पराकाष्टा को पहुँच गए हैं पर आज भी उसे बेवकुफ कहता है सद्गुनों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा कदाचित सीधा पन संसार के लिए उप्यूक नहीं है देखी ना भारत वासियों की अफ्रीका में क्या दुर्दशा हो रही है क्यों अमरीका में उन्हें गुसने नहीं दिया जाता विचारे सराब नहीं पीते चार पैसे को समय के लिए बचा कर रखते हैं जी तोड़कर काम भी करते हैं किसे से लड़ाई जगड़ा नहीं करते चार बाते सुनकर गंभी खा जाते हैं फिर भी वदनाम हैं कहा जाता है वे ज चोटा भाई और भी है जो उसे कम ही गदा है और वह है बैल जिस अर्थ में हम गदे का प्रयोग करते हैं कुछ उसी से मिलते जुलते अर्थ में बच्छय के ताओ का भी प्रयोग करते हैं अतेव उसका इस्थान गदे से नीचा है जूरी काची के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मूती दोनों पच्छाई जाती के थे देखने में सुन्दर काम में चौकर डील में उंचे बहुत दिनों सासत रहते रहते दोनों में भाईचारा सा हो गया था दोनों आमने सामने य साला मनुस्य वन्चित है दोनों एक दूसरे को चाट कर और सुंग कर अपना प्रेम प्रकट करते कभी कभी दोनों सिंग मी मिला लिया करते थे विग्रय के नाते से नहीं केवल विनूत के भाव से आत्मियता के भाव से और जैसे दोनों में घनिष्टता होते ही धौल दप कर चलते उस वक्त हर एक की यहीं चेश्टा होती थी कि ज्यादा से ज्यादा बोज मेरे ही गर्दन पर रहे दिन बर के बाद दौपहर या संध्या को दोनों खुलते तो एक जोड़ एग दूसरे को चाट चूट कर अपनी थकान विटा लिया करते नांद में खली भुसा प बेज दिया बैलों को क्या मालूम वे क्यों बेजे जा रहे हैं समझे मालिक ने हमीं बेच दिया अपना यहां बेचा जाना उन्हें अच्छा या बुरा अच्छा लगा या बुरा कौन जाने पर जूरी के साले गया को घर तक गोई ले जाने में दांतों तने पसीना आ गय पगहिया पकड़कर आगे खीशता तो दोनों पीछे की और जोड लगाते मारता तो दोनों सिंग नीचे करके हूंकारते अगर इश्वर ने वानी दे दी होती तो जूरी से पूस्ते तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हों हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नह दिया संद्यासा में दोनों बैल अपने नए स्थान पर पहुंचे दिन बरके बुखे थे लेकिन जब नान में लगाए गए गए तो एक ने भी मूर न डाला दिल भारी हो रहा था जिसे उन्होंने अपना घर समझ रखा था आज उन से छुड़ गया था यह नया घर नया गाम ने आदमी उन्हें विगानों से लगते थे दोनों ने अपनी मुख भासा में सला की एक दूसरे को कंख्यों से देखा और लेट गए जब गाम में सोता पड़ गया तो जोनों ने जोड मार कर पगही तुड़ा डाले और घर की तरफ चले पगही बहुत मुझबूत थ कोई बैल उन्हें तोड़ सकेगा पर इन दोनों में इस समय दूनी शक्ति आ गई थी एक एक जटके में रसियां तूट गई जूरी प्राते काल सोकर उठा तो देखा दोनों बैल चन्नी पर खड़े हैं दोनों की गरदनों में आदा आदा गराम लटक रहा है कुटने तक पाउं कीचर से सने और दोनों की आखों में विद्रों में सने जलक रहा है जूरी बैलों को देखकर सने से गदगद हो गया दोड़कर उन्हें गले लगा लिया प्रेमा लिंगन और चुम्बन का वह द्रिश्या बड़ा ही मनोहर था घर और गाउं के लड़के जमा हो गए और तालियां बजा बजा कर उनका स्वागत करने लगे गाउं के इत्यास में एक घटना अभूत पुरवना होने पर भी महतव कूण थी बालसाबा ने निश्चे किया दोनों पसूवीरों को अभिनंदर पत्र देना चाहिए कोई अपने घर से रोटियां लाया कोई गूड इसे बैल किसी के पास ना होंगे दूसरे ने समर्थन किया इतनी दूर से दोनों अखेले चले आए तीसरा बोला बैल नहीं है वे उस जनम के आदमी है इसका प्रतिवाद करने का किसी को साहस ना हुआ जूरी कि इस तरी ने बैलों को द्वार पर देखा तो जल उठी बोली कैसे नमक हराम बैले हैं कि एक दिन वहां काम ना किया भाग खड़े हुए जूरी अपने बैलों पर यहाच्छे न सुन सका नमक हराम क्यों है चारा दाना ना दिया होगा तो क्या करते इस तरी ने रॉप के साथ कहा बस तुम ही तो बैलों को खिलाना जानते हो और तो सभी पानी पिला पिला कर रखते हैं जूरी ने चिडाया चारा मिलता तो क्यों भागते इस तरी चिडी भागी इसलिए वे खुद वे लोग तुम जैसे बुद्धों की तरह बैलों को सहलाते नहीं खिलाते हैं तो रगड कर जोत्ते भी हैं ये दोनों थहरे काम चोर भाग निक भुसा खाली सुखा भुसा दिया जाए बैलों ने नहीं मुझ डाला तो फीका फीका ना कोई चिकनाहट ना कोई रस क्या खाएं आसा भरी आंखों से द्वार के और ताकने लगे जूरी ने मजूर से कहा थोड़ी सी खली क्यों नहीं डाल देता वे मालकिन मुझे मार ही ड की खाई में गिराना चाहा पर हीरा ने संभाल लिया पर वह ज्यादा सैंसल था संद्या समय घर पहुंचकर उसने दोनों को मुट्टी रस्यों से बांढ़ दा और कल की सरारत का मज़ा चखाया फिर वही सुखा भुसा डाल दिया अपने दोनों बैलों को खली चूनी सब का ऐसा अपमान कभी नहीं हुआ था जूरी इने फूल की सी फूल की छड़ी से भी ना चूता था उसकी टिटकार पर दोनों उड़ने लगते थे यहां मार पड़ी आहस सम्मान की वे था तो थी ही उस पर भी मिला सुखा भूसा नांद की तरफ आंखे ना उठाई दूसे दिन गया ने बैलों को हल में जोता पर इन दोनों ने जैसे पामना उठाने की कसम खाली थी वे मारते मारते ठक गया पर दोनों ने पामना उठाया एक बार जब उस निर्दई ने हीरा की नाक पर खूब डंडे जमाय तो मूती को का गुसा काबू से बाहर हो गया हल लेकर भागा हल रसी जुआ जोत सब टूट टाट कर बराबर हो गया गले में बड़ी बड़ी रसीया ना होती तो दोनों पकड़ाई में ना आते हीरा ने मुख भासा में का भागना वेर्थ है मुती ने उत्तर दिया तुम्हारी तो इसने जान ही ले ली थी अपकी बड़ी मार पड़ेगी पड़ने दो बैल का जनम लिया है तो मार से कहां तक बचेंगी गया दो आदिमियों के साथ दोड़ा आ रहा है दोनों के हाथों में लाठी आ है मुती बोला कहो तो दिखा दूं कुछ मज़ा मैं भी लाठी लेकर आ रहा हूं हीरा ने समझाया नहीं भाई खड चल हुई कि उसने इस वक्त मार पीट ना की नहीं तो मूती भी पलट पड़ता उसके तेवर देखकर गया और उसके साहक समझ गए कि इस वक्त टाल जाना ही मसलहत है आज दोनों के सामने फिर वही सुखा बुसा लाया गया दोनों चुप चाप खड़े रहें घर के लोग भोजन करने चले उस वक्त चोटी सी लड़की दो रोटियां लेकर निकली और दोनों के मूँ में देखकर चली गई उस एक रोटी से इनकी भुख तो क्या सान्त होगी पर दोनों के हरदे मी को मानों भोजन मिल गया यहां भी किसी सज्जन का वास है लड़की भैरो की थी मा मर चुकी थी सौते ली मा उसे मारती रहती थी इसलिए इन बैलों से उसे प्रकार की आत्मियता हो गई थी दोनों दिन भर जोते जाते डंडे खाते अरते साम को थान पर बांध दिये जाते और रात को वही बाली का उन्हें दो रोटी खिला जाती प्रेम के इस प्रसाद हीरा क्या करना चाते हो एकाद को सिंगों पर उठा कर फेंग दूगा लेकिन जानते हो वह प्यारी लड़की जो हमें रूटियां खिलाती है उसी की लड़की है जो इस घर का मालिक है वे बिचारी आनाथ हो जाएगी तो मालकिन को क्यों ना फेंग दूँ वही तो उस लड रूटके में जाती है रात को जब बाली का रूट यहां खिला कर चली गई दोनों रसीयां चबाने लगे पर मूटी रसी मुह में ना आती थी विचारे जो जो बार बार जो लगा कर रह जाते थे सैसा घर का द्वार खुला और वही लड़की निकली दोनों से जखका कर उस मूती ने अपनी बासा में पुछा अब चलते क्यों नहीं हीरा ने का चले तो लेकिन कल तक कल इस अनात पर आफ़त आ जाएगी सब इसी पर संधे करेंगे सैसा बाली का चिल्लाई दोनों फुफा वाले बैल भागे जा रहे हैं ओ दादा दादा दोनों बैल भागे जा रह मौका मिल गया सिधे दोरते चले गए यहां तक की मार्ग का ग्यान भी ना रहा जिस परिचित मार्ग से आये थे उसका यहां पता ना था ने ने गाव मिलने लगे तब दोनों एक खेत के किनारे खड़े होकर सोचने लगे कि अब क्या करना चाहिए हीरा ने कहा मालूम होता है रहा भूल गए तुम भी बेता हासा भागे फिर वहीं उसे मार गिराना था उसे मार गिराते तो दुनिया क्या कहती वह अपना धर्म छोड़ दे लेकिन हम पर अपना धर्म क्यों छोड़े दोनों भूख से व्याकल हो रहे थे खेत में मटर खड़ी थी चड़ने लगे रह रहकर आहट ले लेते कोई आता तो नहीं है जब पेड भर गया दोनों ने आजादी का नुभव किया तो मस्तो कर उचलने कूदने लगे पहले दोनों ने डकार ली फिर सिंग मिलाए और एक दूसरे को ठेलने लगे मोती ने हीरा को कई कदम पीछे हटा दिया यहां तक कोई सांड दोक्ता चला आ रहा है हां सांड ही है वह सामने आप पहुचा दोनों मित्र बगले जाक रहे थे सांड पूरा हाती है उससे भिढ जाना उससे भिढना जान से हाथ दोना है लेकिन न भिढने पर भी जान बस्ती नजर नहीं आ रही इनी की तरफ आ भी रहा है कित मरो बंदा तो 9-11 होता है जो और जो दोड़ाए तो फिर कोई उपाय सोचो जल्द सोचना यही है कि उन पर दोनों जने एक साथ चोट करें मैं आगे से रगे दता हूं तुम पीछे से रगे दो दोहरी मार पड़ेगी तो भागना तो भाग खड़ा होगा मेरी और जप्टे तुम बगल से उसके पेट में सिंग घुसेड देना जान जोखिम है पर दूसरा उपाय नहीं है दोनों मित्र जान हथेलियों पर लेकर लपके सांड को भी संगठित सत्रू से लड़ने का तजर्बा था वह तो एक सत्रू से मल यूद करने का आदी था ज्यों हीरा पर जप कर देने के लिए चला कि मोती ने बगल से आकर पेट में सिंग भूंग दिया सांड क्रोध में आकर पीछे फिरा तो हीरा ने दूसरे पहलों में सिंग चुबा दिया आखिर बिचारा जेख्मी होकर भागा और दोनों मित्रों ने दूर तक उसका पीछा किया यहां तक कि सा तरसका किया गिरे हुए बैरी पर सिंगना चलाना चाहिए यह सब धूंगे पैरी को ऐसा मारना चाहिए कि फिर ना उठे अब घर कैसे पहुंचेंगे वह सोचो पहले कुछ खा तो लें तो सोचें सामने मटर का खेत था ही मोती उसमें गुस गया हीरा मना करता रहा पर उसन में धसने लगे ना बाग सका पकड़ लिया हीरा ने देखा संगी संकट में तो लॉट पड़ा फंसेंगे तो दोनों फंसेंगे रखवालों ने उसे भी पकड़ लिया प्रात्यकाल दोनों मित्र कांजी हौस में बंद कर दिये गए दोनों मित्रों को जीवन में पहली बार और ऐसा साभी का करना साभी का पड़ा कि सारा दिन बीट गया और खाने को एक तिनका भी ना मिला समझ में नहीं आता था कि एक ऐसा स्वामी है इससे तो गया फिर भी अच्छा था यहां कई भैसे थी कई बकरियां कई घोड़े कई गदे पर किसी के सामेचारा नहीं था सब जमीन पर मुर्दों की तरह पड़े थे कई तो इतने कमजोर हो गए थे कि खड़े भी नहीं हो सकते थे सारा दिन दोनों मित्र फाठकी और टक्ठकी लगाए ताकते रहे कि कोई चारा लेक आता न दिखाई देता था तब दोनों ने दिवार की नमकीन मिटी चाटनी शुर आओ दिवार तोड़ डाले मुझसे तो अब कुछ नहीं होगा बस इसी बूते पर अकरते थे सारी अकर निकल गई बारे की दिवार कच्छी थी हीरा मजबूत तो था ही अपने नुकीले सिंग दिवार में गड़ा दी और जोर मारा तो मिटी का एक चिपड निकल आया फिर पढ़े पढ़े का आखिर मार खाई क्या मिला अपने बूते भर जोर तो मार दिया ऐसा जोर मारना किस काम का कि और बंधन में पढ़ गये जोर तो मैं मारता ही जाओंगा चाहे कितने ही बंधन पढ़ते जाएं जान से क्या हाध दोना पढ़ेगा कुछ परवान ही यह भी तो मरना ही है सोचो दिवार खुद जाती तो कितनी जाने बच जाती इतने भाई यहां बंद है किसी की देह में जान नहीं है दो चार दिन और यही आल रहा तो सब मर जाएंगे हां यह बात तो है अच्छा तो लाव फिर मैं भी जोड लगा था हूं मोती ने अपनी दिवार म उपर से लगबग एक हाथ गिर गई उसने दूनी सकती से दूसा धका मारा तो आधी दिवार गिर पड़ी दिवार का गिरना था कि अधमरे से पड़े हुए सभी जानवाचेतो थे तीनों घोडियां सरपट भाग निकली फिर बक्रियां निकली इसके बाद भैसे भी खिसक ग लेते कि भागे या ना भागे और मूती अपने मित्र की रसी तोड़ने में लगा हुआ था जब हार गया तो मूती ने कहा तुम जाओ मुझे यहीं पड़ा रहने दो सायद कहीं भेंट हो जाए मूती ने आखों में आशू लाकर कहा तुम मुझे इतना स्वार्थी समझते हीरा हम और तो में इतने दिनों साथ रहे हैं आज तुम विपती में पड़ गए तो मैं तुम्हें छोड़कर अलग हो जाओ हीरा ने कहा बहुत मार पड़ेगी लोग समझ जाएंगे यह तुम्हारी सरारत है मूती गर्व से बोला जिस अपराद के लिए तुम्हारे गले म में बंधन पड़ा उसके लिए अगर मुझे पर मार पड़े तो क्या चिंता इतना ही इतना तो हो ही गया कि नौदस प्राणियों की जान बच गई वे सब तो आस्रवाद देंगे यह कहते हुए मूती ने दोनों गदों को सिंगों से मार मार कर बाड़े के बाहर निकाला औ और तब अपने बंधु के पास आकर सो रहा बोर होते ही मुंसी और चौकीदार तथा अन्य करमचारियों में कैसी खलबली मची इसके लिखने की जूरूत नहीं है बस इतना ही काफी कि मूती की खूब मरमत हुई और उसे मूटी रसी से बांद दिया गया एक सब्ता तक दो लुगी बचने लगी और धौपैर होते होते मां पचास साथ आदमी जमा हो आदमी आकर जमा हो गए तब दोनों मित्र निकाले गए और उनकी देखवाल होने लगी लोग आ करके उनकी सूरत देखते और मन फीका करके चले जाते ऐसे मिर्टक बैलों का कौन खरीदार होगा सैसा एक दड़ील आदमी जिसकी आँखे लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर आया और दोनों मित्रों के कुल्यों में उंगली गोद कर मुंसी जी सबाते करने लगा उसका चहरा देखना अंतर ग्यान से दोनों से दोनों मित्रों के दिल काप उठे वे कौन है और उन्हें क बगवान सब को ऊपर दया करते हैं बगवान उन्हें हमारे ऊपर दया क्यों नहीं आती है बगवान के लिए हमारा मर जीना दोनों बराबर है चलो अच्छा ही हुआ कुस मित्रों उस दड़ील के साथ चले दोनों की बोटी बोटी काहां पर रही थी बिचारे पांप तक न उठा सकते थे पर भैक के मारे गिरते पढ़ते भाग जाते थे क्योंकि वैजरा भी चाल दीमी हो जाने पर जोड़ से डंडा जमा देता था रह में गाय वैलों का एक दीवर हरे भरे हरे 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 हार में चरता नजर आया सभी जानवर प्रसने थे चिकने चपल कोई उचलता था कोई आनन से बैठा पागूर करता था कितना सुखी जीवन था इनका पर इतने स्वार्थी हैं सब किसी को चिंता नहीं कि उनके दो भाई बदिक के हाथ पड़े कैसे दुखी हैं रहा है हाँ इसी रास्ते से गया उन्हीं ले गया था वही खेत वही बाग वही गाव मिलने लगे प्रतिछण उनकी चाल तेज होने लगी सारी थकान सारी दुलबलता गया हो गयी आहां यह लोग अपना ही हार अपना ही घर आ गया इसी कुए पर हम पुर चलाने आया करते यही कुए है मोती ने का हमारा घर नगीच आ गया मतलब समीप आ गया हीरा बोला भगवान की दया है मैं तो अब घर भागता हूं यह जाने देगा इसे तो मैं मार गिराता हूं नहीं नहीं दोड़ कर थान पर चलो यहां से हम आगे न जाएंगे दोनों उन्मत होकर धूप खारा था बैलों को देखते ही दोड़ा और उन्हें बारी-बारी से गले लगाने लगा मित्रों की आँखों से आनंद के आंसु बहने लगे वह जूरी का हाथ चाट रहा था दड़ियल ने जाकर बैलों की रसियां पकड़ ली जूरी ने का मेरे बैल है तुमारे ब भालों को जब बर दस्ती पकड़ ले जाने के लिए बढ़ा उसे वक्त मुती ने सिंग चलाया दड़ियल पीछे आटा मुती ने पीछा किया दड़ियल भागा मुती पीछे दोड़ा गां के बाहर निकल जाने पर वह रुका पर खड़ा दड़ियल का रास्ता देख रहा गया तो मुती अकड़ता हुआ लोटा हीरा ने कहा मैं डर रहा था कि कहीं तुम उससे में आकर मार ना बैठो अगर मुझे पकड़ता तो मैं बे मारे ना छोड़ता अब ना आएगा आएगा तो दूर से ही खबर लूँगा देखू कैसे ले जाता है जो गोली मरवा दे मर ज अनको कोई जान ही नहीं समझता इसलिए कि हम इतने सीधे हैं जरा देर में नांदों में खली बूसा चोकर और दाना भर दिया गया और दोनों मित्र खाने लगे जूरी खराल दोनों को सहला रहा था और वी सो लड़के तमासा देख रहे थे सारे गाउं में उच्छा सा माल मालूम होता था उसे समय मालकिन ने आकर दोनों के माथे चुम लिए तो आज हमने पढ़ी फ्रेंड्स दो बैलों की कथा उसे प्रेम चंद द्वारा लिखी कहानी दो बैलों की कथा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कमेंट और शेर करना ना भू तक कि मेरे आने वाले वीडियो आपको समय समय पर मिल सकें आज के लिए धन्यावाद अगले वीडियो में जल्द मिलेंगे